गर्मा गर्म चावल और रोटी के साथ इस तरीके से बनी भिंडी की कढ़ी एक बार ट्राई करके तो देखिए, आपको इतनी पसंद आने वाली है, क्योंकि जितनी आसानी से बन जाती है उतना ही ज़बरदस्त इसका लाजवाब टेस्ट है और सभी को बड़ी पसंद आएगी। हफ्ते में आप दो बार तो ज़रूर बनाओगे। तो गर्मियों में भर भर के भिंडियाँ आ रही हैं, एक बार आप ये ट्राई करिए, बहुत ही डिफरेंट बहुत ही टेस्टी है भिंडी की कढ़ी, जिसको बनाने के लिए मैंने ढाई सौ ग्राम भिंडी को पहले अच्छे से वॉश करके ड्राई कर लिया था। ड्राई करने के बाद इस तरीके से मोटा मोटा मैंने इसको कट कर लिया है। इसको ड्राई करना बहुत अच्छा ज़रूरी है, तो मोटा मोटा ही कट करना है, बढ़िया सा कट करके रख लिया है। अब एक मसाला प्रिपेयर करेंगे जो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक बड़ा सा Onion ले लिया था और इस तरीके से उसको मैंने कट कर लिया है, क्योंकि हम ग्राइंड करने वाले हैं। छः कलियाँ मैंने यहाँ पर लहसुन की ले ली है। उसके बाद मिर्च कम या ज़्यादा आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने एक मिर्च ली है बड़ी सी, इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर आधा चम्मच। उसके बाद एक चम्मच Cumin Seeds यानी जीरा डाल देंगे। उसके बाद इसमें जाएगा Mustard Seeds यानी राई के दाने, जो इस सब्जी को बड़ी टेस्ट देने वाले हैं यानी कढ़ी को। उसके बाद दो चम्मच भर के Coriander Powder, ये सारी चम्मच जो है छोटी टीस्पून है। उसके बाद थोड़ा सा मैंने डाला है रेड चिली पाउडर। बस थोड़ा सा आपको पानी डालना है जैसे ईजिली ग्राइंड हो जाए। और बस हमें क्या करना है, इसका बढ़िया सा एक स्मूथ पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो मैंने ये देखिए बढ़िया सा फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। तो मसाला तो हमारा रेडी है। अब एक बैटर तैयार करते हैं, जिसके लिए डेढ़ टेबल स्पून आपको लेना है ग्राम फ्लावर यानी बेसन। उसमें एक चम्मच यानी आधा बड़ा चम्मच मैंने Dry Mango Powder लिया है और थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो कटोरी छोटी छोटी जैसे मैंने ली थी, और इसको बढ़िया सा मिला के इसका ऐसी Slurry बना के रख लेंगे, क्योंकि हम कढ़ी बना रहे हैं और कढ़ी में हम दही का बिल्कुल यूज़ नहीं करने वाले हैं। इस तरीके से आप ट्राई करें, आपको बड़ा पसंद आने वाला है। तो ये देखिए बढ़िया सी Slurry भी बन गई है। अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं मोस्टली सारी सब्जियां ना बढ़िया सा मस्टर्ड Oil में बनाती हूँ। तो डेढ़ चम्मच मैंने अब मस्टर्ड Oil लिया था, बड़ा चम्मच। छः से सात दाने मेथी के लिए हैं और थोड़ा सा पिंच ऑफ हींग लिया है। कभी भी कोई कढ़ी बनाइए बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है। उसमें एक स्मॉल साइज़ का Onion लिया था, उसको कट कर लिया है और बढ़िया सा भुनना है। अब Onion को हमें सिर्फ हल्का सा ही भुनना है, वो इसलिए मैं आपको बताने वाली हूँ क्योंकि आप ज़्यादा भुनोगे ना तो आप आगे भिंडी भुनोगे तो प्याज जल जाएगा। तो हल्का सा मैंने इसको प्याज को भून लिया है। तभी हमको क्या करना है, इसमें भिंडी को डाल देना है और भिंडी को डालकर हमें हाई फ्लेम में इसको रोस्ट करते जाना है। तो आप बोल रहे होगे ना जो भी थोड़ा बहुत इसमें चिपचिपापन होगा ना वो सब चला जाएगा और भिंडी बढ़िया सी रोस्ट हो जाएगी, बढ़िया सा गोल्डन कलर आ जाएगा। तब तक भुनना है और प्याज भी इसके साथ बढ़िया सी भुन जाएगी। इसलिए प्याज को पहले आप लाइट ही भुनिए और इसके साथ बढ़िया सा भुन जाएगा। ये देखिए प्याज भी अच्छे से भुन चुकी है, भिंडी का भी कलर बढ़िया सा गोल्डन हो गया है, पहले से काफ़ी अच्छी सी सॉफ्ट हो गई है। तो बस हमने ये जो मसाला प्रिपेयर किया था ना, ये मसाला डाल देंगे। इसमें मैंने सारी चीज़ें एक साथ ही डाल दी थी, तो अलग से कुछ नहीं डालना है, बस आपको नमक डाल देना है।
नमक का टेस्ट आप बैलेंस कर सकते हो बाद में भी, और अभी थोड़ा सा डाल देंगे मसाले के साथ। और पहले मसाले के साथ इसको बहुत अच्छे से मिलाना है। जैसे ये भिंडी है ना, बहुत ही अच्छे से मसाले के साथ कोट भी होगी और जब पकेगी तो फ्लेवर बहुत ही अच्छे से अंदर तक जाएगा। बस अब हमें क्या करना है, इसको ढक देना है दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम में। और ये देखिए तीन मिनट ही हुए थे और बढ़िया सा ऑयल सेपरेट हो गया है। और मसाले से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है, मैं आपको बता नहीं सकती। आप दीवाने हो जाओगे इस कढ़ी को खाने के बाद। जिसको भी मैंने खिला दिया ना, वो बार बार इसको बनाने की जिद करता है, इतना टेस्टी बनता है। अब आपको इसमें पानी थोड़ी ज़्यादा डालना है क्योंकि ग्रेवी वाली है, और अगर आपको थोड़ी गाढ़ी पसंद है तो आप उतना पानी डालिए, क्योंकि अभी ये ना बाद में बहुत गाढ़ी होने वाली है, तो पानी थोड़ा आप ज़्यादा ही रखें। तो मैंने यहाँ पर कम से कम दो गिलास पानी का यूज़ किया है। ठीक है, अब हमें क्या करना है, पहले इसको अच्छे से मिलाना है और ढक कर हम इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे। और अभी आप देख सकते हो पानी बहुत अच्छा सा बॉयल होने लग गया है, अच्छा सा बॉयल आ गया है। तो अब हमने जो Slurry बना के रखी थी ना, जिसे कढ़ी का जो टेक्सचर है ना, बिल्कुल वो कढ़ी वाला आएगा, एकदम गाढ़ा गाढ़ा। तो ये बेसन को हमें जो हमने घोल के रखा था Dry Mango Powder के साथ, उसको डालेंगे। और डालते डालते आप देखोगे ना, बेसन की वजह से ये इसका जो ग्रेवी है ना, वो थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप जितना ज़्यादा बेसन लोगे उतनी गाढ़ी ये हो जाती है। तो आप देख सकते हो मैंने मिला लिया है बहुत अच्छे से। बेसन को पकाना बहुत ज़रूरी है, तो तीन से चार मिनट इसको पकाते हैं ढक के। और अभी आप देखिए कितनी ज़बरदस्त आपकी ये भिंडी की कढ़ी बन के तैयार है। आप यकीन मानिए, एक बार आप मेरी इस रेसिपी को ट्राई करिए, आप मेरी कोई भी रेसिपी ट्राई करके देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। बहुत ही सिंपल और बहुत ही डिफरेंट तरीके से मैं बताती हूँ। ये एमपी की बहुत ही फेमस भिंडी की कढ़ी है, जो एमपी में ख़ास बनाई जाती है। एमपी में मैंने मोस्टली घरों में देखा है इस तरीके से भिंडी की कढ़ी बना के बहुत ही चाव से गरम गरम रोटी और चावल के साथ खाई जाती है। धनिया की पत्ती डालेंगे, मिक्स करेंगे और जब भी खाइए गर्मा गर्म खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए इसका टेक्सचर देख रहे हैं ना, अब ये जैसे थोड़ी देर रहेगी ना तो ये और गाढ़ी होने लगेगी। जैसे जब भी आप किसी भी चीज़ में बेसन ऐड करते हैं तो वो गाढ़ा ही होता जाता है, इसलिए मैंने बोला था थोड़ा ग्रेवी वाली रखिएगा, नहीं तो ये क्या होती है कि गाढ़ी होने लग जाती है। तो गर्मा गर्म बढ़िया से सर्व कर लेते हैं। यकीन मानिए इतनी ज़बरदस्त लगती है ना ये भिंडी की कढ़ी। मैं हफ्ते में दो दिन ज़रूर बनाती हूँ, क्योंकि बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्विक टाइम में बन जाती है। ना दाल की ज़रूरत है ना कोई चीज़ की। उसको ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये भिंडी की कढ़ी की रेसिपी कैसी लगी। और पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरे फेसबुक पेज से देख रहे हैं, मेरे पेज को लाइक और शेयर करें। मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट से देख रहे हैं तो उसको भी जाके आप फॉलो कर सकते हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया ज़बरदस्त टेक्सचर है, तो इसको आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। बहुत ही डिफरेंट है, बहुत ही यूनिक कढ़ी है, तो आपको इसको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आपने शायद ही आज से पहले कभी ट्राई किया हो। तब तक के लिए बाय।